पर टाइम लग रहा है बच्चो एक बास को साइट अप कर लें दीजे मुझे कम्प्रीट उसके बाद फिर आपन स्टार्ट करते हूँ है श्याल अब ठीक है ख्राइम रहा रहा है अबका है रहा है 는 अप्रों ठेजार एन में है एंधर बनावा बच्चड्स पिछली जो दो classes थी उसमें उसमें हम लोगों ने addition की practice की थी decimal वाले numbers को prediction करना, उनका subtraction के हम लोगों ने practice की थी, अभी आज जो हुमारा topic है बच्चों वो है multiplication और division और साथ में कुछ lesson No.1 के points, तो मैं देख सकता हूं कि अभी इस टाइम पे लगभग जो है काफी बच्चे ओनलाइन है जो एक अच्छी चीज है 11 बच्चे है शायदा भी चली ही जो होगे हमें अब स्टार्ट करना है क्योंकि अभी अलड़ी वे अलड़ी बिट लेट तोड़े अभी बच्चे केला टृद रच्चे कर अपता हैच्छी यहाच बच्ची कर अफ देख स्ट्री जो लेव स्ट्री डिधसाओ फläश्ट दिए स्ट्री है कर आफ यहाची कर अभी बच्चाआइ लिव पिर काट लिज लेख संटार्ट उन्भ बच्चे कर लेख स्ट्री with example number one example number one and the example is 24 multiplied by 32 this is a normal multiplication we are doing normal one normal how we are doing as usual so how we have to multiply we will write down 24 multiplied by 32 हमने अभी तक खली normal multiplication के उपर सर बात कर रहे हैं उसके बाद साथ decimal वाले पर आएंगे श्याद रुक रहा है streaming बीच में अच्छा कॉंटिनू चल रहा है आपके पर बीच में रुक रहा है पर मुझे ज़रा कमेंट में डालके बताईए क्योंकि मेरे सिस्ट्रम पर मुझे अलग रहा है कि जो मेरा return आ रहा है data उसमें रुक र आपके घर पे जो आ रहा है इसका वो रुक के आ रहा है और फिर continue आ रहा है बर ज़रा मुझे प्लीज अपडेट कीजिए कि मेरे पास जो आ रहा है यह रुक रहा है बीच बीच में क्लास बीच में अलका शायद कुछ technical issue है जिसके जिसे बीच बीच में रुक रहा है चलिए आगे चलते हैं तो सर में एक multiply का question लिखा करेंगे जैसे करते आ रहा है तो इसमें लाइट का बड़ा बार इतना ज़्यादा आपको कंट्रास बढ़ा देता है सिस्टम मोटो भी इसको मैं देखता हूं सेटिंस में जाके अगर कुछ हो सकता है पॉसिबल है तो सेटिंस के अंदर प्लीज ब्रॉज कास्ट के नॉट रन ड्यूरिंग ओके ओके रूपना नहीं है इसको चली छोड़िए तो हमने सिंपल मुल्टिक्लिकेशन का कुशन लिया 24 मुल्टिप्लाइट बाइट ठीक है नॉर्मल मुल्टिप्लाइट हम इसको कर रहे हैं उसके करते हैं जाए तो यहां पर हम क्रॉस लगाते हैं जो वहारी प्रैक्टिस में फूर्ट रीजर्ट ट्वेल्ट का तू वन चला गया हमारा चला जागा बट्टो ट्री टूज ऑल शिक्स के साथ चला जाएगा तो यह मारा 72 अब हम इसको नॉर्मल प्लस करते हैं तो यह एट करना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को अप अपनी हैबिट में डाल लीज़े थोड़ा सा हमारा टाइम जरूर एक्स्टा जाता है लेकिन अगर हम क्रोश चेक कर लेंगे किसी कोश्चिन को तो हम कभी बच्चों मिस्टेक्स नहीं करेंगे और हमारे हमेशा है मार्क्स फुल अधिया तो यह नॉर्मा हमने मर्टिक्लाइग किया मैं इसको चैक करते हैं चलिए करके देखे है यह सही है नूर्मार टू पो चला गया हमारा कैरियोवर जो बन चला गया कैरियोवर तो 3這些 सक्सक्स क्षाथ में हुए हमारे सेवन नाउड विल एड ऐड लृड तिस नंबर तो यह हो गया हमारा 8, 6 और 7 तो यह जो तीन नमबर आए 7, 168 यह बिल्कुल नॉर्मल उसमें आया हमारे अब बात आती है कि इसमें decimal नहीं था यहाँ पर question में अब हम इसमें decimal लगाएंगे इसी question को सर उसी decimal के साथ में use करें तो suppose आपका decimal था यहाँ पर ठीक है तो अब अगर decimal सर में यहाँ पर लगा तो यह question क्या बने गया है 2.4 multiplied by 32 अब यह हो गया हमारा 2.4 multiplied by 32 अब यहाँ पर decimal आ चुका है तो अब यह कौन सा multiplication हो गया multiplication with decimal numbers तो हमें अब इसका answer निकालने के लिए बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें यह देखना है कि जितने भी decimals इस question के अंदर है जितने भी सर इसले बोल रहे है क्योंकि एक इधर है तो एक इधर भी आएगा या आ सकता है possibility पूरी है तो उसके लिए हमें सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है बस तो यहां पर हम देख रहे हैं कि decimal के बाद सिर्फ एक digit है जो है four सिर्फ एक single digit है जो कौन है विच्छो four है तो एक digit का मतलब यह होगा कि जो आपका answer निकल के आया यह पहले answer था seven hundred and sixty eight अब यहां पर जो decimal से एक जो number है वो पीछे से आपको decimal लगाना है यानि कि decimal के बाद एक number है तो यहां पर इस eight से पहले इस जगा पर आपका decimal आ जाएगा यानि कि अगर हम multiply करें two point four go thirty two से तो जो इसका answer होगा वोगा seventy six point eight तो इस चीज़ का आपको जहान रखना है एक possibility यह बनती है कि decimal इस तरफ हो यह decimal की position कहीं पर भी हो सकती है हो सकता है कि decimal यहां न होकर यहां पर रो जिरो point twenty four अब क्या हो गया है question बने हमारा zero point twenty four multiplied by thirty two normal multiply करना है जो भी आपने आप question लिया है बस आपको एक चीज़ का धान रखना है कि decimal के बाद जितने number हैं हम count करेंगे numbers को one और two उतने ही number से पहले हमें हमारा decimal answer के अंदर put कर देना है तो अगर यहां पर यह decimal होता बच्चो तो यह दो digit हम पीछे के छोड़ देते और answer हो जाता हमारा seven point six eight अब हमारा answer हो जाता seven point six eight इसी तरह से एक और possibility बनती है बच्चो इसके अंदर की possibility क्या बनती है कि decimal दोनों ही तरफ है decimal इधर भी है और decimal इधर भी है तो उस condition में हमें क्या करना है जैसे suppose मान लिया कि decimal हमारा यहां पर था अब यह question हो गया point twenty four multiplied by three point two अब हमारा जो नया सवाल बना क्या बना point twenty four multiplied by three point two तो बार-बार सर आपको repeat कर रहे हैं कि decimal के बाद जितने भी numbers हैं इनको आप count कर लीजे यहां पर एक number है सिर्फ अकेला one और यहां पर कितने two तो दोनों मिलाकर कितने होगे total हमारे पास three numbers होगे decimal के बाद दो डिजिट की बाद कर रहे हैं सर तो दो number तो यहां पर है two और four और एक अकेला two यहां पर है तो total हमारे पास होगे बच्चो three numbers जो कि decimal के पीछे हैं तो answer में भी जो भी हमारा answer आ रहा है इसका normal तरीके से करने के बाद answer में भी उतने ही number छोड़कर हम decimal लगा देंगे यानि की three numbers के बाद decimal है तो अब आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पास total number था यहां पर हमारे पास total number ही three है कोई प्रॉलम नहीं है हम इन तीन नमबरों से पहले एक दो तीन यहां पर decimal आ जाएगा लेकिन यहां decimal लगाने के पहले इस नमबर से आगे आप देख सकते हैं बच्चों कुछ नहीं है तो decimal कभी भी सबसे आगे अकेला नहीं आएगा इस से पहले 0 लिखना ज़रूरी है यानि कि यह हो जाएगा हमारा 0.768 तो जैसे आपके भी आंसर बच्चों ने कुछ ने अपलोड की है आप लोगों ने भी 0 नहीं लगा है इसको प्रैक्टिस में डालिए 0 लगेगा decimal हमेशा कभी भी अकेला नहीं आएगा decimal से पहले हमें 0 लगाना है तो finally हमारा decimal वाले multiplication का क्या conclusion निकला कि हमें सिर्फ करेंगे normal तरीके से multiply जो भी question हमारा हमें decimal के पीछे कितने number छुपे हुए है उन number सो count करना है और simple answer जो भी आपका normal तरीके से आपने multiply किया था जो उसका answer है उतने number पहले आप decimal को पूट कर दीजे पीछे से count करने numbers और जो भी answer होगा हमारा वही होगा अब हम इसी question को एक दूसरे example के साथ समझने की कोशिश करते हैं इसी pattern को यह रहेगा हमारा example number 2 example number 2 में आपको दिया सरने 124 multiplied by 25 यहां पर ध्यान दीजे डैसिमल आपका दो जबापर है 12.4 और 2.5 तो ऐसा नहीं कि हम इन डैसिमल को देखके घबरा जाया रहे बापर इसमें तो डैसिमल हम कैसे करेंगे घबराने की बिल्कुल ज़रुत नहीं आप इसको बिल्कुल नॉर तरीके से हम इसको multiply करेंगे तो करके देखते हैं पहले लिखा हमने 124 यहां पर डैसिमल इस जगा पर हमें पता है अच्छे से और इसको हमने multiply किया 2.5 से ठीक है अच्छा यह addition की तरह नहीं है याद रखना जैसे addition में सर ने बताया था ना 124 और 2.5 तो सर ने आपसे कहा था है कि decimal इक लाइन में होनी चीए असा यहां पर multiply में वो चीज लागू नहीं होती है वो प्रैक्टिस हमारी खाली addition और subtraction में चलेगी जो कि सर ने part 1 और part 2 के अंदर आपको topic clear का रखा है पहले ही अगर कोई बच्छा जिसमें part 1 या part 2 कोई miss किया है प्लीस दोनों part देख लेन हम से क्योंकि यह जो चीज़े चलती जा रही है हमारी यह सीडी की तरह है बच्छो पहली सीडी चढ़े तभी हम सब्सक्राइब हम सब्सक्राइब नहीं आप आएंगे प्रोपर तरीके से अभी आप यहां देखिए 12.4 को हमने multiply 2.5 के साथ तो नॉर्मल multiply जैसा सर ने आपक 2 हमारा केरिवर पहले से था तुब हो गया बच्छो 12 का दुबारा से 2 आ जाएगा और 1 चला जाएगा अब हमारा नया केरिवर और 5 बंजा 5 प्लस 1 हो गया बच्छों हमारे पास 6 एक बार दुबारा चेक करते हैं देखिए दुबारा चेक करने में कोई hesitation वाली बात नहीं ह आप इस तरह मत सोची कि मैं बहुत intelligent हो मैं कर लूँगा सर भी क्रॉस चेक कर रहे है न यह क्रॉस चेक से फिसली क्या जाता है कि कहीं गलती से हमसे कोई mistake नहीं रह जाए जैसे कि एक mistake सबसे हुई थी जब सब पार टू कर रहे थे वहाँ पर किलो मेटर लिखा हुआ था कि स किलो मेटर है मैंने मना कर दिया था क्योंकि मेरे उस टाइम दिमाग में केजी गुसा हुआ था मैंने वहाँ पर केम देखा तक नहीं और हमने उस टॉपिक को उसी तरीके से कॉंटिन्यू कर दिया था चलिए दुबारा चेक करते हैं फाइव फॉर्स टू टू चला गया सर अब इनको क्या करना है हमें यहां पर आगया था में सिकस और 3 और जो की चला गया इस जगा पर और 2 प्लस 1 होगे हमारे पास 3 तो अब आंसर हमारे पास आया 3100 अब हमें जब इतना कैलकुलेशन हमने कर ली अब हमें देख रहा है अरे इसमें तो डेसिमल थे जब डेसिमल थे तो उनके पीछे नंबर कितने है यह देखना है तो पहले हम द हमारा डेसिमल लग जाएगा देख लिजे ध्यान से यहां पर डेसिमल हमारा लग जाएगा क्यों दो नंबर छोड़े सर ने क्योंकि यहां पर भी एक नंबर था और यहां पर भी एक नंबर था तो सर ने दो नंबर छोड़के आपको डेसिमल लगा दिया है अब आपको सि इतना ध्यान रखना है कि अगर decimal के बाद 2-0 है decimal के बाद कोई number नहीं है सिर्फ 0 है तो हम चाहे तो उसको लिखे और चाहे तो न लिखे यानि कि ये भी हमारा सही है और अगर सिर्फ हम इसको 31 लिखे तो भी हमारा answer सही है तो दोनों ही conditions में हमारा answer सही है तो मुझे लगता है कि शायद आप लोगों को कुछ-कुछ how to multiply the decimal number समझ में आ गया होगा और इसको चेक करने के लिए आपके लिए question ही रहा इसको आप कर लिए फटा-फट और अभी मुझे upload कीजे इसका answer क्या आया आपका comment box के अंदर 16.4 multiplied by 3.2 और याद रखिए calculator यूज नहीं करना है, mobile phone यूज नहीं करना है laptop में नहीं करना, computer में नहीं करना खुद निका लेंगे, अपनी copy में करेंगे और फटा-फट जो भी आपका answer निकल के आ रहा है सरको उसको upload कीजे अभी ये मैं नहीं मिटा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए ताकि हो सकता है अगर किसी बच्चे को help की चीज़र तो आप help ले सकते हो, help लेने में कोई problem नहीं है, ठीक है अगर कहीं कोई problem आ रही है तो step समझने में मैं 2 मिनिट बाब वीडियो पंडियो करूँगा जब तक आप लोग इसका answer निकाल के मुझे मेरे comment box में आप डाले हैं कि अगरे अगरा है जब आप अगरे तो कि अगरे आंसर साना स्कार्ट हो गए है 51.48 52.48 जादा तर के 52.48 है किसी का 53.48 भी आया है बहुत अच्छा लेगिन जादा तर बच्चो के जो comments में आंसर सारे है बच्चों यह 52.48 आ रहे है मेरे पस सब्सक्राइब इसको जरूर चेक करेंगे क्रोस चेक जरूर करेंगे हम लोग अभी फिर देखें कि answer क्या आता है और कुछ बच्चे शाट डाल रहे हैं ज्यादा तर बच्चों का यह आप answer डाल रहे हैं कि ऐसा तो नहीं है बच्चों कि आप खाली पहले वाले ने क्या comment डाला खाली उसको कॉपी मत कीजिए आप अपना खुद का दिमाग भी यूज कीजिए प्रैक्टिस आपको करनी है comment देख कि हमें कुछ नहीं करना है कहीं पता चले पड़ोसी के बढ़ों से बैठे है फिर अपन पेपरों में तो इससे बढ़िया है कि आप खुद अपने आप उसको प्रैक्टिस कीजिए किसी ने क्या comment डाला अगर हमारा answer इनसे अलग आ रहा ह चलिए अब सर इसको जैसे देखिए कई लोगों की answer इसमें 51.48 भी आ रहे हैं ज्यादा तरका 52.48 है कुछ बच्चों का 53.48 भी आया है अब हम इसको solve करते के देखते हैं कि answer आएगा क्या अगर आपका सही है बहुत अच्छी बात है अगर हमसे कहीं पर कोई मिस्सेग होई है तो हम पगड़ेंगे कि आके गलती कहां पर होई तो हमारा question था 16.4 multiplied by 3.2 यह हमने सर में लिखा था question तो चलिए multiply करते 16.4 multiplied by 3.2 देखिए आपका answer सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है भी एट साथ में चेक करते जाना जो जो स्टैप आपकी complete होई है शिक्स टूसा होगया हमारा 12 का 2 1 चला गया हमारा carry over और 2 1 जा 2 प्लस 1 होगया 3 वापिश क्रॉस चेक करना है सरने पहले भी बोला था 4 2 जा 8 6 2 जा 12 का 2 1 चला गया carry over और 2 1 जा 2 प्लस 1 3 अब multiply किया 4 3 जा 12 का आगया बच्छो 2 1 चला गया हमारा carry over 6 3 जा 18 प्लस 1 होगया हमारा 19 19 का आगया 9 again 1 carry over और 3 जा 3 प्लस 1 4 यह क्या प्लस 1 चलिए अब हम इनको प्लस करेंगे 8 का आगया बच्छो 8 2 2 हो गया 4 और 9 प्लस 3 हो गया 12 का 2 और यह carry over चला गया हमारा यहां पर यह हो गया 5248 और decimal के बाद देखेंगे हम एक नंबर यहां पर है एक नंबर यहां पर है नहीं कि दो नंबर है डैसिमल के बा जाएगा तो जिन बच्चों का अंसर यह आया है बहुत अच्छा कि आप लोगों ने और जिन बच्चों के आंसर में अगर मान लिजिए कहीं पर कुछ मिस्टेक हुई थी तो आप अपना अंसर प्लीज क्रॉस चेक कीजिए और पता लगाईए कि हमने कहां पर मिस्टेक की मैं छोडने वाला नहीं इस टॉपिक को एक लास्ट इसकी एक्जांपल नमबर थी एक्जांपल नमबर थी के अंसर में ने दिया है ट्वन्टी फॉर जीरो पॉइंट सॉरी याद रखें यहां पर जीरो पॉइंट टू फॉर सिक्स मल्टिप्लाइट बाइफ फॉर्टी इस तरफ डेसिमल नहीं है खाल डेसिमल एक ही तरफ है किस ज़गा पर है यहां पर सुल्व कीजिए इसको फटाफट और आंसर अप्लोड कीजिए जितनी जवदी हो पाता है आपसे कुश्चन है 0.43 0.2 पोइंट तूफोर सिक्स मल्टिप्लाइट बाइफ 43 इसका आंसर न इसके है नया कुश्चन हमारा और इसके अंदर अपना दिमाग लगाईए और आंसर निकाली लिए क्या आता है मुझे कुमाइंट बॉक्स में अप्लोड कीजिए इसके आंसर चालिए शाबाश सर्वेट कर रहे हैं आपके आंसर का देखते हैं क्या अंसर आप लोग अप्लोड करते हैं कुश्चन है 0.246 x 43 यह 3 थोड़ा उपर आगया लिखने में अलब कुछ कंफुजर नहीं हो आपको तो इसको सरसाही कर देते हैं 3 यह दीजे को कि यह यह दून स्वागां है कि आपको कि यह दों यह दो जूए है कि कशना जी का अँसर आ गया है अगुटा बटा आपका नाम क्या इसके नाम डालो यह आप यह लो आप पापा के नमबे आईडी मुझे पता नहीं चल पा रहा है कि यह जो बच्च आंसर लिख रहे हैं बटा नाम लिखते जाओ साथ साथ जो आंसर है जिसका अधागी मुझे पता तो चले बड़ा कन्फूजन अभी भी आ रहा है अच्छा दिख्षय का था ओके ज्यादा तर बच्चों का आ रहा है 10.578 एक बच्चे का है 0.9538 भी आया है 4.578 भी आया है ओके यानि कि अभी भी कन्फूजन चल रहा है कही ना कही थोड़ा बहुत है ओके विहान अच्छा विहान भी लगा हुआ है वेरी गुड विहान अरे भई हर्शिता यह क्या कर रहे हो 10 आपने लिखाए 1057.8 बिटा कोश्चन में देखो ना डेसिमल के बाद तीन नंबर है कहां जाने कुमारा तुमने डेसिमल के बाद सिर्फ यह की नंबर लिया है अच्छे करो इसको थोड़ा सच वापिस थोड़ा अच्छे से चेक करो आप ठीक है आशिता पहले डेसिमल सर यही तो समझारे है कि डेसिमल की पोजिशन तो चेक करने हैं यह अपने को डेसिमल के पीशे नंबर कितने बस यही इसका की पोइंट है अगर हम इस तरह से मल्टिप्लाइ करते हैं तो हो जाती है छोटी मोटी गलती है कोई बात नहीं चलिए इसको आप सर वापिस से इसको करके दिखा रहे हैं तो अभी हमें कुछ नहीं करना है हमें प्रैक्टिस खुद करनी है है किसी की नहीं लेनी है मम्मी पापा की आप खुद कीचिए गलत हो रहा हो नहीं दीजिए सर बैठ है आपको समझाने के लिए आप क्यों परशान होते हो गलत हो रहा होने दो कोई प्रॉलम नहीं है लेकिन आप प्रैक्टिस खुद करेंगे यही बस सबसे जरूरी है हमारे लिए चलिए अब इसको आंसर निकालते हैं तो इसका हम आंसर निकालते हैं सिधा तो पहल हम इसका अंसर निकालके कोश्चन करें कि कैसे निकला अब देखिए पॉइंट से पहले हैं पर सिर्फ जी हुआ है ठीक है तो हम इसको इंक्लूट नहीं करेंगे अपनी के अंदर इसको भूल जाए है आप ऐसा नहीं कि जीरो से भी मुल्टिप्लाई करते हैं इसको है नहीं है भूल जाना है इसको कि आपना अगे बढ़ेंगे नहीं हल स्टैप क्रोशेक करने ज़रूरी है 6 3 18 का 8 1 केरियोवर 4 3 12 प्लस 1 13 का 3 1 केरियोवर 3 2 6 प्लस 1 7 अब यहां प्लेम लगाएंगे क्रोस कमा 4 6 24 24 का आगया 4 अब केरियोवर क्या चला गया हमारा 2 6 4 24 का 4 केरियोवर चला गया हमारा 2 4 4 16 प्लस 2 हो गया बच्चो 18 18 का आगया 8 केरियोवर आगया हमारा 1 और 4 2 प्लस 1 9 नीचे वाले स्टैप को फिर से क्रोस चेक कर रहेते हैं 4 6 24 का 4 आया 2 केरियोवर चला गया 4 4 सा 16 प्लस 2 18 का आगया 1 केरियोवर चला गया 4 2添 id plus 1 हो गया 9 अब हम इनको एड करेंगे सबको ए 24 प्लस 3 हो गया अमारा 7 को निचेक और 7 प्लस 8 हो गया बच्चो 15 का फाई वन चला गया केरियोवर और यलंए हमारा 10 ंसर हमारा निकला यह 10578, डिजिट्स में अगर बूलें तो, अब इसमें हमें लगाना है decimal, तो decimal की position क्या होगी, decimal के बाद में बच्चों जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर कि तीन number है, हमारे पास, 2 भी है, 4 भी है, 6 भी है, यहांने कि पीछे से तीन number पहले हमें decimal को लगाना है, तो decimal की position होगी, 1, 2, 3, इस जगा पर, तो यह हमारा answer होगया, 10.578, ठीक है, क्या answer है, 10.578, कोई confusion है किसी बच्चे को इसमें, मुझे नहीं लगता कि इस topic में आप किसी भी बच्चे को confusion होगा, आप घर पे इसकी practice कीजिए, at least आपको 15 questions, 2 digits, multiplied by 3 digits के, करके, यहूंवा क्वेरें से आपको जहान किये, यहूंवा क्या कि 15 questions, 2 digits, multiplied by 3 digits, जो कि decimal वाले हैं, आप इनको करेंगे, घर की copy में आप करेंगे, और मेरे personal WhatsApp नमबर पे, आप मुझे, विद नेम, बच्चे का नाम क्या है, किस ने की है, यह मेरे पास, शान तक आजाने हैं, सब बच्चों के, 15 questions, जिनमें 2 digits और 3 digits वाले नमबर, 2 digits मतलब जैसे कोई भी नमबर, 10 वाली उसका, और 1 to 100 के कोई भी नमबर, और 3 digits वाला, 100 और 1 to 100 के लेके, 99, 99,999,999 तक के नमबर, कोई भी नमबर आप ले सकते हैं, और decimal आपकी मर्जी है, एक कम से कम decimal होना जरूरी है, कहीं भी लगाओ, जहां आपका इच्छा करें, इन 50 questions के answers, आप लोग मुझे शाम तक upload कर देंगे, दूसरी चीज़, सबसे important चीज़, मैंने आपसे पहले भी बता रखा है, कि मैरी एक website है, अलग से पहले जहां से आप लोग sample papers के तोरों पे, प्रिवेस एर्स के papers ले लीजिए, डाउनलूड कर लीजिए, और वहाँ पर उन question papers के अंदर ढूणने की कोशिश करो, कि कितने ऐसे questions है, जो सर ने अब तक हमारा decimal वाला point क्लियर किया है, इसके अंदर आ रहे हैं, और उनको solve करने के आप कोशिश कीज़, पर गलती हो रही है, या कोई mistake हो रही होने दीजे, छोड़ दी उसको, बाद में जब अब आरे रेगुलर क्लासिस स्टार्ट होगी, सर सारा दुबारा कराएंगे, ये क्लासिस के अंदर थो, लेकिन जो हम चाह रहे हैं कि आपके basic concepts पहले से clear हो जाएए, साथ में कुछ important points लिखवा रहे हैं, सर आप उनको note down कर लिजे, और हम lesson number one के कुछ questions अभी solve करेंगे, तो इसमें अगर किसी बच्चे को कोई problem है, तो बताइए मुझे comment के अंदर, नहीं हैं तो फिर आप लोग घर पे आप practice करेंगे, आपका हो जाएगा, पूरा पूरा topic clear, अब आ रहे हम लोग division वाने topic में, और उसके बाद हम इसके कुछ practical uses भी काम में, कैसे लिएने हैं उसके समझाएगे सर भी आपको, एक चीज़ और, इससे पहले सबसे पहले, कल जो हमारी last video हुई थी, वो दो parts में हुई थी, first part के बाद कुछ वीडियो में streaming में प्रॉलम आई थी, सर ने उसके बाद second part अप्लोड किया था, जस्ट उसके बाद जो लगब बारा-तेरा मिनट का था, बाद में उसमें कुछ technical issue हो गया, और वो वीडियो सर गो delete करने पड़ी, तो उसके अंदर क्या था उस वीडियो के अंदर, जो बच्चे उसको नहीं देख पाए थे, उनके लिए सर समझा रहे हैं, और जिन बच्चों ने देख लिया था, बहुत अच्छी बात था, थोड़ा सा दुबरा अपना time उसी point पर देते हैं, कि सर ने उस दिन आपको बताए था, यूनिट्स में हमें कैसे convert करना है, जैसे किसी ने बोला, 2.4 km is equal to dash km और dash meter, ये वाला हमारा topic था, ठीक है, तो अब सर ने आपको अभी तक जो बताए था, उसको ध्यान दीजे, कि decimal से पहले जो भी number है इस तरफ, वो direct इसी unit का है, यानि कि 2 तो हो गया km, तो 2 तो आगया बच्चो km में, और जो 0.4 है, ये है सबसे important part, जो 0.4 है, ये कितना है, इसकी value क्या है, basic value इसकी क्या है, तो इसको समझाने के लिए सर ने उस दिन बताए था आपको, कि किलो मीटर से जस छोटे unit का ratio हमें ढूंडना है, यानि कि 1 किलो मीटर में कितने मिटर होते हैं, तो सर ने लिखा था, 1 किलो मीटर is equal to 1000 मीटर, और 1000 के अंदर हमने देखा, कितनी 0 आई, 3, यानि कि decimal के बाद 3 number होंगे, decimal के बाद 3 digit होंगे, यह जरूरी है, तो यहाँ पर जो निखा हुआ है किलो मीटर, यहाँ पर हम देख सकते हैं, सिर्फ एक ही number है, तो दो number और आएंगे, तो यह दो number क्या होंगे, 0, तो यह बन गया बच्चो, point के बाद 400, तो यहाँ पर जो meter होगा, वो 400 होगा, यह खाली 4 नहीं है, आप इसका ध्यान रखिए, उसके बाद दूसरा समझाते हैं, 30 के अंदर, चलो इसी पहले किलो मेटर वाले को यह फ़न पूरा गंप्रेट करते हैं, जैसे किसी ने कहा, 1.25 किलो मेटर, इस इक कोई टू डैश किलो मेटर, डैश मीटर, तो हमारे पास है 1.25 किलो मेटर, बिलकुल उसी तरीके से है यह, तो 1.25 वाले का असर नहीं क्या हो जाता है, कि डैसीमल से पहले, याद रखिए, डैसीमल से आगे की तरफ, जो भी नमबर है, वो डैरेट इसी यूनिट का है, तो 1 तो होगी हमारा किलो मेटर, उसके बाद है 0.25, इस 0.25 का क्या करना है, हमने याज है अच्छा से कि 1 किलो मेटर में 1000 मेटर होता है, और जिसमें होते हैं 30, तीन, यानि कि डैसीमल के बाद 3 नमबर आएंगे, हम काउंट करते हैं, डैसीमल के बाद नमबर है कितने, तो एक तो है 2 और एक है 5 यानि कि दो नमबर है, एक नमबर हमारा मिसिंग है, वो मिसिंग क्या है बच्छो, 0, तो ये क्या बन गया, 250, तो ये जो 250 है, ये डारेक्ट इस तरफ आ जाएगा, तो ये बन गया, 1 km, 250 मीनर्स, इसी तरीके से अगर जैसे हम ने किलोमेटर का किया, अगर हम दूसरी उनिट्स के साथ भी इसको करते हैं, अगर हम दूसरी इनिट्स के साथ इसको करते हैं जैसे मान लीजे किसी ने आपसे कहा 2.76 लीटर्स इस 2.76 लीटर्स के अंदर कितने लीटर है और कितने मिली लीटर्स है तो इसका पता करने के लिए हमें सबसे पहले जैसे मैंने लिखा इस इकोल टू डैश लीटर्स सोरी डैश मिली लीटर्स तो जो हमारा है यह 2.76 तो डैसिमल से पहले वाला जो होगा वो तो डैरेक्ट चला जाएगा लीटर के अंदर तो 2 तो आ गया लीटर में अब बच गया 0.76 इस 0.76 not 76 76 0.76 अब हमें लूदना है ratio किसका लिटर का लिटर से चोटा योनिट क्या होता है मिली लिटर तो कितने मिली लिटर मिला कर वन लिटर बने गा तो वन लिटर इस एकुल 2 होँता है बच्चों धूब 13gehen कि बार तीन नंबर तक हमेरा अंसर जाएगा और यहां पर हैं decimal के बाद सिर्फ दो number या तो तीसरा number हम क्या लगा दें या आपर 0 तो ये बन गया हमारा 2 liter और 760 ml 760 ml इसी तरीके से अगर हम दूसरा question भी करते हैं किसी और number को जैसे हम लेते हैं यहाँ पर किसी में आप से का 1.3 meter is equal to dash meter dash centimeter meters या फिर 1.4 meter is equal to dash centimeter direct यहाँ पर इसने meter पूचा ही नहीं है बीच में दोनों में बस फर्क क्या है या तो ये बैफर किट कर सकता है कि meter अलग कर दीजे, centimeter अलग कर दीजे या फिर बोलेगा सभी को direct आप उस यूनिट में ले दीजे जो भी हमने किया है उसको direct आप उस यूनिट में ले दीजे तो अगर हम इसको decimal वाले multiply से करना चाहें तो आप उससे भी कर सकते हैं वो भी बहुत इसी है कि जो भी इसका रेशवार है सीधा उस संबर से multiply कर दो हो भी आप कर सकते हैं लेकिन अभी जो सर आपको basic जो बता रहें आप उस पर ध्यान दीजे यहां पर है मीटर बच्चों और हमें किसमें निकालना है मेटर से छोटा यूनिट क्या होता है सेंटी मीटर और उसमें क्या रेशो क्या है हम लिखते हैं अब यहां ध्यान दीजे वो जो किलोग्राम और लिटर वाला था उसके अंदर हम लोगों ने 1000 का रेशो लिया था क्योंकि वहां पर 1000 था मिटर भी 1000 थे और मिलिलिटर भी 1000 थे लेकिन यहां पर अब मिटर में सेंटी मिटर है 100 और 100 में बच्चों 0 कितनी है दो यानि कि अब हमारा जो अंसर हैगा उसमें डैसिमल के बाद सिर्फ दो ही नमबर रहेंगे तो यहां पर हमने देखा कि डैसिमल के बाद सिर्फ एक नमबर है 3 तो दूसरा नमबर क्या हो जाएगा 0 यहां पर decimal के बाद सिर्फ एक number 4 तो दूसरा number क्या हो जाएगा 0 तो यह बन गया 40 और यह बन गया 30 तो यह हो गया हमारे पास 1 meter 30 cm और हो गया 1 meter अच्छा इसका आपने वो करना बागी है इसको अपना भी थोड़ा सा देखते हैं यहां पर हमने देखा कि 1.40 को इसने बोला कि जीदा सेंटीमेटर में convert करो ठीक है तो सेंटीमेटर में convert करने का मतलब है कि हमें इन पूरे को और हमें पता है कि 1 meter में कितने होते हैं 100 हम लिखते हैं 1 meter is equal to 100 cm तो सीधा आप इस number को direct 100 से काम खतम यानि कि 1.40 multiplied by 100 देखें 0 से किया एक दो तीन जिरो उस लग गया दुबड़ा 0 से किया एक कि दो और तीन जिरो फिर से हमने दो क्रोस लगा दिया वन से किया तो 0 4 और 1 आंसर क्या है जीरो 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 फॉर वन और अब हमने क्या देखा कि कि देसिमल के बाद कित्ते नंबर यहां पर दो तो पीछे से दो नंबर पहले डांसर लग गया यहां पर तो हमारा आंसर क्या बज़ गया वन हंडेड़ एंफॉर्टी सेंटीमेटर कि इसी तरीके से वहां पर भी अगर हम चाहते तो उसको सीधा थाउजन से तो इस टॉपिक को समझाने के लिए हमें थोड़ा सा टाइम मेरा चला गया है कोई बात निए अब हम आते हैं डैसे मल वाले डिवीजेंस के अंदर जो की बहुत सिंपल है और आम ज्यादा है भी नहीं लेंगी और टॉपिक के अंदर क्योंकि हमारे को खुद को बहुत सार इनको अलांकि मैट्स में इंपोर्टेंट पॉइंट सामगी कोई चीज होती नहीं है पर फिर भी आप लिख लीजे वन सॉरी वन बाय टू इस इकुल टू जिरो पॉइंट फाइव ये नो डॉण कर लिजे सरा ये बहुत काम आने वाला है आपको थी बाय फूर इस इकुल इकुल टू जिरो पॉइंट सेवन फाइव उसके बाद आ गया वन बाय फूर इस इकुल टू जिरो पॉइंट टू फाइव ये क्यों लिखा सर में अभी सर्म थोड़ी से दिरे बाम इसके उपर आ जाएंगे तो क्योंकि थोड़ी दिर बाद इस पर आना ही है तो बैट र बार-बार मुझे भी डिस्टरब नहीं करेंगे आपका अब भी खराब नहीं होगा वन बाय तो इस इकुल टू जिरो पॉइंट फाइव त्री बाय फूर इस इकुल टू लगा दिया है यानि कि इसके बराबर है ठीक है तो इस कंडिशन में अगर कहीं पर mm सब्सक्राइब टो ज़हाँ पर नंश्रैसंन हो और कहीं पर हाफ है तो वहाँ पर आप 0.25 के भी उसका अंसर निकाल सकते हो अदरुइस क्या है कि छोटी मौटी यह आपके लिय सरफ शरा लिखाग ुर्रू गंसर आफ के बहुति इंपोर्ट्न पॉइंट गैय जिसका न and distance speed, time and distance ये क्या है बेसिकली ये lesson number one के अंदर एक boards का इस topic है कि कोई board चलती है उसने इतनी speed में start किया तो वो कितनी देर में कहां पहुँची वगरा वगरा इस तरह के कुछ questions है तो उनको हम थोड़ा सा धान देंगे एक minute, just one minute we will continue for 10 more minutes after that we will finish today's class और बीचे में हो सकता है net connectivity की वज़े से अगर बंद हो जाए तो tension नहीं करना बस खटब तो speed, distance and time के लिए सबसे पहले में तीन चीज़े याद करनी हैं और वो चीज़े हैं distance का याद रखना सबसे बहुत बढ़ी है जी तरीका हो तुम्हें सारे निकाल लाएंगे यानि कि speed अगर हमें निकाल लिए किसी चीज़ की speed is equal to distance divided by time distance उपर रहेगा time निकाल लाएं is equal to distance divided by speed चेक है और अगर distance ही निकाल लाएं तो इन दोनों को हम multiply करते हैं कि इसको speed को multiply by time यह है basically इसको अगर हम short form में अगर लिखते हैं तो short form में अब इसको लिख सकते हैं यहां दगा रहा है कि अब इसको क्या रहा है s is equal to d upon t t is equal to d upon s और d is equal to t multiplied by s here s stands for speed d stands for distance and t stands for time मुझे लगता है श्याद आप लोगोंने copy कर भी लिया होगा नहीं कि अगर copy किया है तो ज़्यादा सोचने कि जोड़त नहीं फार्मोले आयाद करने कि ज़रत नहीं आपको सिर्फ इतना याद रहना है कि distance उपर रहेगा स्पीड पूछ रहा है तो distance उपर आ जाएगा time नीचे चला जाएगा time पूछ रहा है तो distance उपर आ जाएगा speed नीचे चली जाएगी लेकिन हाँ अगर distance ही पूछ रहा हो तो दोनों को हमें करना है अब इसके कुछ कोशिशन हम ट्राइल करते हैं यह लेसन नमबर वन में आप देखेंगे तो आपकी बुक में मिल जाएगी कुशन अब एक नॉर्मल कोशिशन हम लेके चलते हैं कि एक बोट है जो 20 किलोमेटर पर आवर से ट्राइवल कर रही है तो हमें यह पता लगाना है कि 4.5 आवर्स में कितना distance ट्राइवल कर लेगी तो हमें तीन चीज लिखनी है पहले Speed, Distance और Time आप ऐसे नोट कर लीज़े बस खाले तीन आपको वेलू तीनों की पता होने चीज़े तो सर ने बताया था कि बोट की स्पीड है 20 किलोमेटर पर आवर कि स्पीड से वोट ट्राइवल कर रही है Distance का हमें पता नहीं है तो हमने लगा दियो question mark और time है 4 and half hours 4 and half hours तो हमें ये पता लगाना है कि ये जो बोट जो स्पीड 20 किलोमेटर पर आवर से ट्रेवल कर रही है ये 4 and half hour में कितना distance कवर करेगी तो यहाँ पर हमें आंसर निकलना है बच्चुट distance का दिस्टेंस का फार्मुला सबने क्या बता था दिस्टेंस के अंदर time और speed दोनों multiply होंगे तो हम लिखेंगे distance is equal to speed multiplied by time एक और चीज़ डाइरेक्ट multiply आप कभी नहीं करेंगे हमें steps में ही करना है सरह का सरह क्योंकि marking जो होती है आपकी papers की वह इनी steps को देखके marks मिलते हैं डायरेक्ट इदर आपको सांसर लिख दोगे तो उसका कोई value नहीं है तो हमें यहाँ पर करना स्पीड को time के साथ यानि की स्पीड क्या रही है हमारी 20 km पर आवार तो 20 multiplied by time क्या रहा है और यहां पर आती है वह important बात जो सर ने आपको थोड़े देर पहले लिख वाई थी क्या कि अगर वन बाइट टू को हम चाहें तो 0.5 लिख सकते हैं हुझे पहली सर ने आपको बताया था तो हम इसके अंदर क्या करते हैं कि वन बाइट टू की जगा पर 0.5 लिख देने तो यह हो जाएगा 20 multiplied by 4.5 तो 20 multiplied by 4.5 जब हमने लगाई दिया है तो अब हम इसको 4.5 को मल्टिप्लाइ करके देखते हैं क्या आता है तो हमने किया 20 multiplied by 4.5 तो 10 क्या के नंबर नहीं है तो कहरी और नहीं लगेगा सीधे यह कॉपी हो जाएगा तो 4 zeros are 0 और 4 zeros are 8 ठीक है जीरो जीरो 9 और decimal के बाद है एक नंबर तो आंसर किता है हमारा 90 किलो मीटर्स ठीक है तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है पैटल समझ में आगा है सबको खुशे बैटास को लेगे जाना से तो अभी हमने किया कि अगर किसी चीज़ की यह तो हो गया डिस्टेंस वाला डिस्टेंस वाले के अंदर नार्मा मल्टिप्लाइ करना है आप निकाल लोगे बाकि दूसरे नंबर में डिवाइड है तो हम डिवीजन भी करेंगे लेकिन उससे पहले एक कोश्चन सर ने आपको देखे कर द किलोमेटर पर आवर और टाइम है आपके पास और मुझे आप बताइए कि यह कितना डिस्टेंस कवर करेगा फार्मूला लिखेंगे पूरा का पूरा उसको केल्कुलेशन करेंगे और त्रिवाइफ पूर की जगा हमें क्या यूज करना है 0.75 तो खाली 354 हट जाएगा और में इसका फार्मूला लिखना है सर ने पता दिया स्वीरफ टी की time डैंग सरमें 4 & 3 by 4 आवर डिस्टेंस का फार्मूला यहाप लिखा हुए 3 x 4 की वैलू यहाँ पर लिख़icial आपको सिर्फ आरे कालना है कीजिए आपartet करते हैं आपका अधिट टेल कि नए कुश्चन में स्पीड है 40 की डिस्टेंस पता करना है और टाइम है फॉर एंड फॉर आवर्स मुझे कमेंट बॉक्स में आपका अंसर चाहिए इस इस आवर थर्ड पार्ड फमेज और जो आपने कैकुलेशन के हैं चाहिए पहले वाले कोशन के थी या आप इसकी कर रहे हो या इससे पहले जो आपने किये थे इन सब को आप कमेंट मुझे बाद में इनकी फोटो खैच के कौपी के पेस की और मुझे मेरे परसनल लंबर पे मैं बार बार पुड़ रहा हूँ आप विध यूर नेम आप अप्लूड करेंगे चलिए आप लोग इसका आंसर निकाली है नो दो मिल्ट वेट कर रहा हूं फिर आपन आगी को कॉंटिन्यू करेंगे इसका 190 km in one hour बाटा one hour में 190 km कैसे जाएगा है वन आवर थोड़ी है वो टाइम तो देर खाया ना फोर एंड फोर फोर आवर्स जातर बच्चों का 190 आ रहा है इसका अंसर अभी और मैं थोड़ी दिन वेट करता हूं अभी कितने बच्चों आ गया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस बच्चों का अंसर है दसका दसका बनना एंडिया है एक वर सर फिर भी इसको ट्राइग रखें यह वाला मैं मिटा रहा हूं पहले वाला क्योंकि हमारा फार्मूला यही लगेगा फिर भी याद रखिए आपको प्राक्टिस के लिए दुबारा उसको कॉप्टी करना ही है फार्मूला याद इसको अपने हैबिट में डाल लीजिया हम डिस्टेंस मुझे पता है मुझे पता है मैं यह नहीं चलेगा हमें लिखना है मतलब लिखना है बस हम तर नहीं में स्पीड थी 40 की तो आजाएगा 40 मल्टिप्लाइट बाइट तो यह हो गया हमारा फूरेंट थी बाइट फॉर आवर्स देखें जरूरी नहीं है कि वह आपको थी बाइफ पैटन में दें और थी बाइट फॉर की जगहा पर क्या प्लेस करना है सरको 0.75 यानि कि 0.75 तो यह बने गया 4.75 अब हमें इसको मल्टिप्लाइए करना है सिंपल तो हमने मल्टिप्लाइए किया 4.75 को 40 से 05 जरो 7 0 जरो और 4 0 जरो भी 0 आजाएगा क्रोस किया 4.50 20 का 0 2 चला गया हमारा कैरियोवर 4.70 28 प्लस 230 फिर चला गया 0 कैरियोवर और 3 हो गया हमारा कैरियोवर 4.50 16 प्लस 3 हो गया 90 हमने इसको प्लस किया तो आंसर है 0 0 0 9 और 1 अब हमें देखना है वही बात कि पीछे कितने नंबर है डैसी मल्ड के पीछे हमने देखा कि दो नंबर है कि सिफ दो तो आंसर के पीछे की तरफ के 2 नंबर से पहले डैसमन लग जायगा और सरने थोड़े पहले भी आपको वीडियोग में हम मzahl्टिप्लाई worker कर रहे थे आंसर तो मैं बता है कि decimal के बाद अगर 20 है तो भी ठीक है और नहीं लिखे तो भी कोई प्रॉलम नहीं है तो इसका अंसर आ गया बच्चो 190 किलो मीटर्स अगर यही आंसर आपको statement में लिखने के लिए कहा जाए तो हम लिखेंगे 190 किलोमेटर्स इन 4 & 3 x 4 आवर्स वहां पर वन आवर मत लगाईएगा ठीक है वहां पर वन आवर हमें नहीं प्लेस करना है क्योंकि एक बच्चे ने आप 15 questions को homework में डाल लीजिए अपने तो टूटल homework हो गया 15 questions तो distance वाले जैसा सर ने निकला है इसी बैटन पर अपनी मर्जी के कोई भी नंबर लो कोई प्रॉलम नहीं है और 15 questions होगे 2 digits multiplied by 3 digits decimal वाले तो 30 questions है आपको homework दे रहे हैं और घर पे रहेंगे सारे बच्चे फालतू घूमने की ज़र्द नहीं है वैसे खेर तुमारे parents पे अलोग नहीं कर रहे हैं और condition बच्चो worst होती जारी है day by day तो कोशिश कीज़े घर के अंदर ही रहें ज्यादा तर टाइम और अपना time फालतू की चीज़ों की बजाए studies पे focus करेंगे तो बच्चों आपके लिए सही है चलिए thank you so much for today's class और एक चीज़ और जो बच्चे चैनल पे नए हैं आप subscribe कर लीजे चैनल को ताकि आपके लिए फिर आगे कभी ऐसा हो जाए by chance किसी बच्चे के पास को इन लिंक नहीं पहुंच प है ठीक है तो आप कर लेना ताकि आपके पास कभी कुछी चीज मिस नहीं हो मेरा कहने का उतलब ही है और हमारा यह जो पार्ट चल रहे हैं यह पार्ट चलते जाएंगे ताकि कभी भी अगर आपको किसी टॉपिक में की confusion है तो आप उस पार्ट को देखके उस टॉपिक को द मैं चेक करूँ है अइस जो बच्चे अप लोड कर देंगे answers अपने उनीकों मैं चेक करूँ है और आपको वैसे marks देए नहीं पर बता देंगे कि आपको इतने सही थे और कितने गलट थे और सारे बच्चे अपना answers जब timing अच्छा time बताना पड़ेगा तुम तो फिर सारा पादर विटकर दरहोए कल हम टाइन देते हैं आपको शाम को पांच बजए एक्जर्प शाम को पांच बजए आपके पास एक वाट्सप पे कुश्चन पेपर